तो आज मैं आपको सिखाऊंगी कुछ ऐसे बहुत आसान से अभ्यास जिनकी मदद से आपके पेट के अराउंड की चर्बी, कमर के अराउंड की चर्बी तो कम होगी ही होगी, साथ ही आपके शरीर को लचीला बना देंगे। अगर आपको रीढ़ की हड्डी यानी स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड किसी भी तरीके की समस्याएं हैं, यानी आपको कमर का दर्द बना रहता है, सर्वाइकल एरिया में दर्द बना रहता है यानी गर्दन के अराउंड दर्द बना रहता है, कंधे बड़े स्टिफ होते हैं ना, तो ये सारी समस्या यानी गर्दन का दर्द, कंधों का दर्द, कमर का दर्द तो छूमंतर हो जाएगा, साथ ही फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी। ये आपके शरीर को लचीला जब बनाती है ना तो आपके शरीर के ब्रेन के साथ जो कम्युनिकेशन है वो इम्प्रूव होता है, यानी आपका तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम स्ट्रेंथन होता है। पेट की मांसपेशियां बड़ी अच्छी तरीके से खींचेंगी आज के अभ्यास से, तो इससे क्या होगा कि आपका पाचन तंत्र बेहतर होगा, कॉन्स्टिपेशन की समस्या छूमंतर होगी, साथ ही इनडाइजेशन की समस्या को भी दूर करने में बहुत मदद करेगा और सारे आंतरिक अंगों को बहुत अच्छी तरीके से एक्टिवेट करेगा जिससे कि उनका फंक्शन इम्प्रूव हो। साथ ही आज के अभ्यास से आपके पैरों को भी बहुत अच्छी मजबूती मिलेगी और साथ ही उनकी फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी, यानी ओवरऑल बॉडी को स्वस्थ रखने के लिए, उनको मजबूत बनाने के लिए, उनको और भी अच्छी तरीके से फ्लेक्सिबल बनाने के लिए आज के सारे अभ्यास हम करेंगे। अच्छा, ये तो हो गए benefits, लेकिन ये भी बता दूं कि सावधानियां किन लोगों को करनी है इन अभ्यासों को करते वक्त। सबसे पहली बात, अगर आपको चक्कर आता है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, सर्दी ज़ुकाम बुखार है, आप बहुत लो फील कर रहे हैं, एनर्जी बॉडी में बिल्कुल नहीं है, तो इन इन अभ्यासों को मत कीजिएगा, क्योंकि इन अभ्यासों को करने से बहुत सारी एनर्जी आपकी बॉडी की व्यय होगी, यानी बहुत सी एनर्जी आप, calories आप burn करने वाले हैं। इसके अलावा अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर है, हाइपरटेंशन की समस्या है, रिसेंटली कोई सर्जरी हुई है, कार्डियक कंडीशन है आपको, तो भी इन अभ्यासों को आपको नहीं करना है। अच्छा, वीडियो देखते देखते आपको ध्यान दिला दूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का अटूट हिस्सा ज़रूर बन जाइएगा और मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं वहाँ पर रेगुलरली अपडेट्स करती रहती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो आइए अभ्यास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम अपने बॉडी को थोड़ा वार्म करेंगे, थोड़ा अपनी बॉडी को जब आप अभ्यास करना शुरू करें ना तो हल्की गर्माहट देंगे, ठीक है, जिससे कि हमारे जॉइंट जो है बहुत अच्छी तरीके से मोबाइल और फ्लेक्सिबल हो जाएं। हाथों को इस तरीके से हल्का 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 झटका देंगे बाहर की तरफ, इनको ढीला छोड़ेंगे, लूजन करेंगे इस तरीके से। फिर उसके बाद पैरों को भी हल्का हल्का इस तरीके से ऑल्टरनेट पैरों को जैसे फुटबॉल को किक करते हैं ना उस तरीके से किक करेंगे ऐसे।
इस तरीके से। जैसे कि मैंने बताया पैरों के भी अभ्यास होने वाले हैं तो पैरों को भी लूजन करना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसा आप पाँच से दस बार कर लें। फिर उसके बाद अपने एंकल्स को इस तरीके से घुमाएं, पाँच बार क्लॉकवाइज और पांच बार एंटी क्लॉकवाइज। फिर उसके बाद दूसरी तरफ भी, दूसरे पैर से भी पांच बार घड़ी घूमने की दिशा में और पांच बार घड़ी घूमने की विपरीत दिशा में, यानी एंटी क्लॉकवाइज। तो इस तरीके से पैरों को हल्का लूजन कर लिया। अब दोनों हाथों को कमर के ऊपर रखिए और गर्दन को ऐसे अप डाउन अप डाउन, इसको भी पांच बार कर लीजिए ऐसे। फिर उसके बाद राइट लेफ्ट ऐसे ड्रॉप करना है, इसको भी पांच बार दोनों तरफ इस तरीके से कर लीजिए। फिर उसके बाद ऐसे घुमाइए गर्दन को, इसको भी पांच बार इस तरीके से कर लीजिए, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। अब इसके बाद जो हम अभ्यास कर रहे हैं, सबसे पहला इसका नाम है kati chakrasana. इसका अभ्यास करने के लिए आपको क्या करना है कि दोनों पैरों के बीच में एक कंफर्टेबल फासला रखना है, यानी ऐसे जोड़ के मत रखिएगा या कि फिर बहुत दूर मत रखिएगा, इस तरीके से नहीं रखना है। एक कंफर्टेबल फासला लगभग डेढ़ से दो फुट का फासला कीजिएगा और दोनों हाथों को इस तरीके से कमर पे रख के और आराम से खड़े हो जाएं। अब दोनों हाथों को ऐसे फैलाते हुए दोनों हाथों को कंधे के लेवल तक लेके आ जाएं और हथेलियों को फ्लोर की तरफ टर्न कर दें। हल्का सा जो आपके पैर के बड़े अंगूठे हैं ना, इनको बाहर की तरफ टर्न कर दें, हील्स को अंदर की तरफ रखें, एड़ियों को अंदर की तरफ रखें, ऐसे। ये हो गया। अब सांस लें और सांस छोड़ते हुए ऐसे ट्विस्ट करेंगे और पीछे देखेंगे, ऐसे सांस लेंगे और सांस छोड़ते हुए ट्विस्ट करेंगे और पीछे देखेंगे, ठीक है। सांस लेंगे सामने और सांस छोड़ते हुए पीछे देखेंगे, सांस लेते हुए सामने देखेंगे और सांस छोड़ते हुए ऐसे पीछे देखेंगे, ऐसे। अगर आपका सांसों का सिंक्रोनाइजेशन ना हो पाए, यानी सांसों के साथ आप अभ्यास ना कर पाए, शुरू शुरू में ऐसा होता है, तो आप बिना सांसों को सिंक्रोनाइज करते हुए नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ भी इस अभ्यास को कर सकते हैं, ऐसे। लेकिन एक बहुत विशेष बात आपको ध्यान में रखनी है कि जब आप इस तरीके से ट्विस्टिंग करते हैं, यानी राइट साइड और लेफ्ट साइड देख रहे हैं, तो आपका ध्यान जो है आपकी नाभि पर हो, तो इससे बेनिफिट और भी अच्छे बढ़ जाते हैं कि आपकी जो जितनी भी आंतरिक अंग हैं इनको मसाज मिलता है और साथ ही एब्डोमिनल मसल्स यानी आपकी पेट की मांसपेशियां जो है मजबूत होती है। तो हल्का सा नाभि को अंदर की तरफ पुल करके रखिए। जब मैंने बोला ना पेट पर कंट्रोल बना के रखिए, इसका मतलब यह है हल्का सा नाभि को अंदर की तरफ पुल करके रखिए और अवेयरनेस बना के रखिए नाभि पर। और इस तरीके से सामने देखें, फिर पीछे पूरा ट्विस्ट करें। जब आप पीछे ट्विस्ट कर रहे हैं तो राइट पाम लेफ्ट शोल्डर पर और लेफ्ट पाम राइट हिप के ऊपर, ऐसे सांस लिया और ऐसे पूरा ट्विस्ट करना है, ऐसे ऐसे, और लोअर बॉडी को स्टेबल रखना है ऐसे। ये ना हो कि आप ऐसे, ये ऐसे ऐसे पैरों को घुमा रहे हैं, ये ना हो। थोड़ा पीछे से देख लीजिए ताकि क्लैरिटी और भी अच्छी हो जाए। दोनों पैरों के बीच में लगभग दो से ढाई फीट का फासला रखा, सांस लिया और सांस छोड़ते हुए ऐसे पीछे देखना है, ऐसे इस तरीके से। ऐसे आप देख रहे हैं मेरा right palm left palm right shoulder पर और राइट पाम हिप के ऊपर है, ऐसे इस तरीके से ऐसे। तो जब आप इसका अभ्यास करते हैं तो आप देख रहे हैं गर्दन, कंधे, पूरी रीढ़ की हड्डी पर कितना अच्छा जेंटली हमने वार्म वार्म कर लिया उनको, और साथ ही पेट की मांसपेशियां भी एक्टिवेट हो गई। तो अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को मैं जूम के माध्यम से कंडक्ट करती हूँ, सो that देश और दुनिया के किसी भी कोने में आप रह रहे हो मेरे साथ जुड़ के योग का अभ्यास कर सके। अगर आप सोच रहे हैं ना कि हमने तो पहले कभी भी योग का अभ्यास नहीं किया तो ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, घबराइए नहीं। हर एक प्रैक्टिस को मैं बहुत आसानी से सिखाती हूँ, समझाती हूँ, जैसे आपने वीडियोज़ में देखा ही है। तो अगर आप बिगनर हैं या ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं, अपनी प्रैक्टिस को और डीपन करना चाहते हैं, आपको किसी भी तरीके की हेल्थ कंडीशन है ना, तो भी ये क्लासेस हाईली बेनिफिशियल है, हाईली इफेक्टिव है। मेरे कई सारे स्टूडेंट्स जिनको कि thyroid, diabetes, hypertension, high blood pressure की समस्या थी, जॉइंट्स में पेन रहता था या कि फिर पीरियड्स इरेगुलर थे, पीसीओडी, पीसीओएस का प्रॉब्लम था, ऐसी समस्याओं में इन क्लासेस से उनको बहुत मदद मिली है। साथ ही कुछ दिनों बाद उनके जो दवाइयों के डोजेस है ना, वो भी धीरे-धीरे कम हो गए हैं। अब इन क्लासेस में आपको क्या सीखने के लिए मिलेगा? इन क्लासेस में आपको अलग-अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, ध्यान कैसे करते हैं, क्लींजिंग कैसे करते हैं, रिलैक्सेशन कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाती हैं। हर एक दिन की क्लास एक दूसरे से कम्प्लीटली अलग होती है और इन क्लासेस को अगर आप किसी दिन मिस भी कर जाते हैं ना, तो आपको उस क्लास की रिकॉर्डिंग आपके ड्राइव में दे दी जाती है, सो that आप बिल्कुल फ्री होके फ्री माइंड से प्रैक्टिस कर सके। लेकिन ऐसे भी बहुत से लोग होंगे जो कि जूम के माध्यम से कनेक्ट नहीं कर पाते क्योंकि उनका शेड्यूल बहुत बिजी रहता है। तो मेरे पास आपके लिए एक सॉल्यूशन है, आप मेरे द्वारा डेवलप किए हुए कुछ कोर्सेज हैं उनको परचेज कर सकते हैं और आपके पास हंड्रेड परसेंट फ्लेक्सिबिलिटी है और आज़ादी है, फ्रीडम है कि आप कहीं भी किसी भी जगह कितनी भी बार इन वीडियोस को प्ले करके अपने घर के कंफर्ट जोन पे ही अपने योग का अभ्यास कर सकते हैं और स्वास्थ्य लाभ पा सकते हैं।
ये कोर्सेज भी कम्प्लीटली बिगनर फ्रेंडली है। इसमें भी आसन, प्राणायाम, ध्यान आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाया जाता है और जब आप कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं तो कोर्स के कंप्लीशन का सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाता है। तो देर किस बात की, इस कोर्सेज के बारे में और जूम क्लासेस के बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरी वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिएगा, जो कि है W W W dot yogawithshaheeda dot com, या कि फिर अगर आप वेबसाइट नहीं विजिट कर पा रहे हैं तो यहाँ पर मैं एक व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रही हूँ, जो कि है ये यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे। इस व्हाट्सएप नंबर पर एक व्हाट्सएप कर दीजिएगा ताकि आपको क्लास के बारे में सारी की सारी जानकारी भेज दी जाए। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए, तो जाइए मेरी वेबसाइट विजिट कीजिए या व्हाट्सएप कीजिए। शुरू करते हैं। अब हम जो दूसरा अभ्यास कर रहे हैं, इसका बड़ा गजब का इफेक्ट आपकी पूरी एब्डोमिनल मसल्स यानी पेट पर पड़ता है, आपके आंतरिक अंगों पर पड़ता है, आपकी यूट्रस पर, आपके जेनाइटल्स पर पड़ता है, साथ ही आपके कमर के अराउंड का जो पेन है वो दूर भागेगा। साइटिका पेन वालों के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है ये। साथ ही साइड की जो चर्बी है, पेट की चर्बी, इसको कम करने में बहुत मदद करेगा और आपकी स्पाइनल कॉर्ड को भी लचीला करेगा। तो वापस से दोनों पैरों के बीच में लगभग दो फुट का फासला रख लें, कंफर्टेबल हो जाएं। अब दोनों हाथों को कमर के ऊपर रखें और इसका पहले स्टेप बाय स्टेप इजी तरीके से अभ्यास करते हैं। ऐसे हिप को आगे की तरफ पुश किया ऐसे, और फिर पीछे की तरफ पुश किया, आगे की तरफ पुश किया और पीछे की तरफ पुश किया। अगर सांसों को सिंक्रोनाइज करना है तो सांस लिया, हिप को आगे की तरफ पुश किया और सांस छोड़ते हुए ऐसे हिप को पीछे पुश किया, सांस लिया और सांस छोड़ा। इसका अभ्यास टेन टाइम्स कर लें आप, ten to fifteen times, that is enough. सांस लें और सांस छोड़ें। जब सांस छोड़ें तो हिप्स को पूरा ढीला छोड़ें, ऐसे पूरी हिप को ऐसे ढीला छोड़ें आप, और फिर सांस लेते हुए पूरी हिप को टाइट करना है आपको, ठीक है, कंट्रोल बना के रखना है। ऐसे ढीला छोड़ दिया, फिर उसके बाद टाइट कर लिया, ढीला छोड़ दिया, फिर उसके बाद टाइट कर लिया, ऐसे। तो इससे ना आपकी कमर के अराउंड जो स्टिफनेस है वो कम होगी, दर्द दूर भागेगा और साथ ही वहाँ की मांसपेशियाँ मजबूत होंगी। अब आगे पीछे कर लिया, अब राइट एंड लेफ्ट, ठीक है, फॉरवर्ड और बैक कर लिया, अब राइट एंड लेफ्ट, ऐसे राइट पुश करें, फिर लेफ्ट पुश करें, आप राइट पुश करें, फिर लेफ्ट पुश करें। आपने देखा होगा कभी-कभी कि बहुत से लोग अपनी कार में वो डांसिंग डॉल रखते हैं ना, वो कैसे जैसे उसकी कमर हिलती रहती है, एग्जैक्टली वैसे ही राइट पुश करें, फिर लेफ्ट पुश करें, राइट पुश करें और लेफ्ट पुश करें। सांस लें, अगर सांसों को सिंक्रोनाइज कर रहे हैं, सांस लें, सांस छोड़ें, सांस लें, सांस छोड़ें, सांस लें, सांस छोड़ें, सांस लें। ऐसे अभ्यास आप दस से पंद्रह बार कर सकते हैं। तो अब हमने आगे पीछे पुश कर लिया, अनलॉक कर लिया आपने हिप जॉइंट्स को।
और साथ ही राइट और लेफ्ट कर लिया, कमर के अराउंड की जो स्टिफनेस है उसको दूर भगा दी। अब हम इन चारों डायरेक्शन को एक साथ अभ्यास करेंगे। तो कैसे? पहले आगे पुश करेंगे, फिर राइट पुश करेंगे, फिर पीछे पुश करेंगे, फिर लेफ्ट पुश करेंगे। Forward, right, back, left, forward, right, back, left. Side से देखें, forward, right, back, left, forward, right, back, left, forward, right, back और लेफ्ट। तो इस तरीके से पूरा चक्कर कैसे घुमाएंगे आप? आगे दाहिने पीछे बाएं, आगे दाहिने पीछे बाएं, पूरा जैसे एक वर्लपूल होता है ना, पूरा उसी तरीके से ऐसे गोल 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 गोल। लेकिन गलती क्या नहीं करनी है कि ऐसे ना बॉडी बहुत ढीला छोड़ देंगे, आप कमर को नहीं हिलाएंगे। बहुत से लोग ऐसे ऐसे धीरे धीरे छोटे छोटे चक्कर बनाएंगे तो इससे कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला। अब जब आप एक डायरेक्शन में कर लें तो दूसरी डायरेक्शन में भी करना ज़रूरी है। ऐसे आगे लेफ्ट, पीछे बाएं, forward left back right, forward left back right, ऐसे पूरा चक्कर बनाएंगे। आगे बाएं पीछे दाएं, आगे बाएं पीछे दाएं, पूरा आगे बाएं पीछे दाएं, इस तरीके से पूरा गोल गोल ऐसे पूरा चक्कर बनाएंगे इस तरीके से ऐसे। था ना बहुत आसान सा अभ्यास। अब हम बढ़ेंगे तीसरे आसन के अभ्यास की तरफ, जिसका नाम है Sarvang Pushti. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, सर्व अंग यानी फुल बॉडी, पुष्टि मीन्स उसको स्ट्रेंथन करना, उसकी अच्छी तरीके से खिंचाव करना ताकि फ्लेक्सिबिलिटी भी बढ़े और साथ ही स्ट्रेंथ भी बढ़े। तो इस अभ्यास से पूरे के पूरे अंगों को आपके बहुत फ़ायदा मिलेगा, starting from your head to your toe. चलिए कैसे करना है अभ्यास बताती हूँ। अब Sarvang Pushti का अभ्यास करने के लिए दोनों पैरों के बीच में कम से कम तीन फीट का फासला कर लीजिएगा, ढाई से तीन फीट का इस तरीके से फासला कर लीजिएगा ऐसे। ये फासला आपकी हाइट पर भी डिपेंड करता है कि आपकी हाइट जितनी भी हो उस हिसाब से आप मैनेज कीजिएगा कि कंफर्टेबल फासला हो, गिरने का डर ना हो। एड़ियाँ स्लाइटली अंदर की तरफ और अंगूठा बहुत बाहर की तरफ नहीं, जस्ट स्लाइटली इस तरीके से कि आप आराम से बैलेंस बना सकें। अब सबसे पहले हमने अपने हाथों को इस तरीके से क्रॉस कर लेना है, जिसमें आपका लेफ्ट रिस्ट आगे राइट रिस्ट पीछे, यानी लेफ्ट हाथ बायां हाथ आगे दाहिना हाथ ऐसे पीछे रखना है। और फिर उसके बाद इसको ऊपर की तरफ ऐसे उठाना है और ऊपर की तरफ हाथों को खींचना भी है और थोड़ा सा ऐसे पीछे की तरफ झुकना भी है, जिससे कि देखिए आप चेस्ट बहुत अच्छी तरीके से ओपन हो रहे हैं, हाथों को बहुत अच्छा खिंचाव मिल रहा है इस तरीके से ऐसे। और फिर उसके बाद चूंकि अभी लेफ्ट रिस्ट आगे है ना, तो फिर ऐसे धीरे से बॉडी को घुमाया लेफ्ट साइड और फिर धीरे धीरे आ ऐसे झुकते गए लेफ्ट साइड। ये ध्यान रखिएगा कि आपका माथा घुटने की तरफ जाने की बस आपको कोशिश करना है, अगर ना जा पाए तो कोई बात नहीं। इस तरीके से आपने ड्रॉप कर दिया ऐसे। फिर उसके बाद यहीं से अब ये अभ्यास राइट साइड करना है, तो राइट साइड करने के लिए अब अपनी राइट रिस्ट को आगे रखें और लेफ्ट रिस्ट को पीछे रखें और यहीं से धीरे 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 ऐसे उठेंगे और फिर से पीछे की तरफ अपनी बॉडी को खींचेंगे। यही अभ्यास अब राइट रिस्ट आगे है तो धीरे से राइट साइड ऐसे घूम गए और फिर अपने माथे को घुटने की तरफ, राइट घुटने की तरफ लेके जाएंगे और धीरे धीरे अपने माथे को घुटने की तरफ लाते हुए अब फिर से अपनी रिस्ट को चेंज करेंगे। लेफ्ट रिस्ट आगे, राइट रिस्ट पीछे और पीछे की तरफ इस तरीके से ऐसे खींच लिया, इस तरीके से। थोड़ा सा पीछे की तरफ झुक जाइए, हाथ को ऊपर की तरफ खींचते रहिए और पूरे पेट पर कितना अच्छा खिंचाव आ गया आप ये देख रहे हैं। और सांस छोड़ते हुए धीरे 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 bend towards your left knee, head goes towards your left knee and now change the position of your wrist. Now right wrist forward, left wrist back and inhale. सामने की तरफ देख देखें, हल्का सा बॉडी को पीछे की तरफ खींचें, रिस्ट चेंज कर दी है। अब हम सा, सांस ले लिया और सांस छोड़ते हुए bend towards your right knee and फिर रिस्ट को यहाँ पर चेंज करेंगे। लेफ्ट रिस्ट आगे हो गई, सांस लीजिए ऐसे। अगर आप रुक रहे हैं तो सांसों को लेना छोड़ना बनता है, नहीं रुक रहे हैं तो सांस लेते हुए ऊपर आ जाएं। सांस छोड़िए, चेंज द रिस्ट, अपनी कलाइयों को बदले, दाहिना कलाई आगे बायां कलाई पीछे, सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए ऐसे सांस लीजिए, कलाइयों को चेंज कीजिए, पीछे की तरफ झुकना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फिर उसके बाद दोनों हाथों को कमर के ऊपर रख दें।
और दोनों पैरों को एक दूसरे के साथ जोड़ लें। तो शुरू शुरू में आप इस अभ्यास को five times right, five times left कर लें। जब आप कंफर्टेबल हो जाएं तो ten times right, ten times left कर लें। इस तरीके के खिंचाव होने से क्या होता है ना, पूरे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है और आप बहुत फुर्तीले बनते हैं। बुढ़ापा तो आपसे ऐसे दूर भागेगा जैसे कि आप कभी बुढ़े होने के लिए बने ही नहीं हैं। अगर आप निरंतर योग का अभ्यास करते हैं या करेंगे तो आप इस बात को खुद समझ जाएंगे। तो देखा आपने कितनी आसानी से स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रैक्टिसेस करके बताई, दिखाई, सारी सावधानियां, लाभ भी आपको बताएं। I am sure अब आप इन प्रैक्टिसेस को बड़ी आसानी से अपने घर पे कर पाएंगे। और सिर्फ आपको नहीं करना है बल्कि आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी इस वीडियो को खूब फॉरवर्ड कीजिएगा, खूब शेयर कीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं ना कि आपके बताए हुए किसी टॉपिक पे मैं फ्यूचर में वीडियो बनाऊं तो मुझे नीचे जल्दी से कमेंट कर दीजिए और बताइए कि कौन से टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हैं। निरंतर योग का अभ्यास करते रहिए, खुद भी कीजिए, अपने परिवार को भी मोटिवेट कीजिए, क्योंकि योगा से ही होगा। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए। नमस्ते।